जेम का यूज़ हर घर में किया जाता है, पर क्या कभी आपने इसका यूज़ किचन सिंक में किया है? नहीं तो चलिए आज करके हम बताते हैं आपको। हार्पिक का एक अलग सा यूज़ हम करके देखेंगे, जिससे आपकी Cleaning का जो काम है वो आसान हो जाएगा। बिस्किट बच जाने पर आप क्या करते हैं, कहाँ रखते हैं और कैसे इसे बचाते हैं, देख लेते हैं आज के बहुत ही कमाल के टिप्स जो आपकी लाइफ को आसान करेंगे। सबसे अच्छी बात यह है, इन टिप्स को देखते हुए आपका एक रुपया भी खर्च नहीं होगा। पहला यूज़फुल टिप मेरा खड़े मूंग से जुड़ा हुआ है। ये जो खड़ा मूंग होता है ना, इसका इसे गर्मी में स्प्राउट करना या अंकुरित करना आसान काम नहीं होता है। विंटर सीजन में ये काम आसान होता है। ऐसे ही काबुली चने या फिर जो काले चने होते हैं उसके लिए भी ये टिप काम करेगी। तो मेरे पास फिलहाल में यहाँ काबुली चने हैं, आपके पास काले चने हो तो उसके ऊपर ये ट्रिक को यूज़ कीजिएगा। मेरे पास यहाँ पे खड़ा मूंग और काबुली चना है। अब दोनों को ही मुझे अंकुरित करना है। तो लगभग चार घंटे पहले मैंने इन्हें पानी में भिगा दिया था, जिससे ये थोड़े से फूल गए हैं। इसके बाद में हमने लेना है कॉटन का कपड़ा। ध्यान दीजिएगा, ये टिप मैं आपको गर्मी के लिए बता रही हूँ, ना कि विंटर सीजन और रेनी सीजन के लिए बता रही हूँ। विंटर सीजन और रेनी सीजन में ये बहुत आसानी से और जल्दी से अंकुरित हो जाते हैं। नॉर्मल से आप कपड़े में बांध दीजिए, जल्दी से अंकुरित हो जाते हैं। गर्मी में ऐसा नहीं होता है, गर्मी में जस्ट उल्टा होता है। अगर आप इसे कपड़े में इस तरीके से बांध के रखते भी हैं तब भी ये अंकुरित नहीं होते हैं। कारण होता है क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा होती है कि ये जो कपड़ा होता है ना, ये बहुत जल्दी सूख जाता है। अगर आप इसी तरीके से टांग कर छोड़ देंगे और सोचेंगे हम छः सात घंटे बाद आए और ये अंकुरित हमें मिले तो बिल्कुल नहीं मिलेंगे, ये सूखे हुए ही मिलेंगे आपको, क्योंकि कपड़ा बहुत जल्दी सूख जाता है। तो देखिए, आप भी इसी तरीके से अगर अंकुरित करना चाहते हैं तो कॉटन का कपड़ा लेना है, पर एक ट्रिक को और आपने अपनाना है। कपड़े में आपने अनाज को पहले इस तरीके से बांध लेना है, रबड़ या धागे की मदद से टाई कर लेना है। इसके बाद में कंटेनर में आपने रखना है, कभी भी इसे टांग के नहीं रखना है। अगर गर्मी के सीजन में आप इसे अंकुरित करना चाहते हैं तब कंटेनर में रखने के बाद में इसे ढकना नहीं है। अगर आप इसे ढक देते हैं तो ये गर्मी की वजह से बदबू देने लग जाएंगे, इसमें से एक ऐसी स्मेल आने लग जाएगी जैसे लगेगा आपको कि ये सड़ चुके हैं। बिल्कुल कप इतना पानी डालना है कि हल्का सा बस गीले रहे, बहुत ज़्यादा पानी भी मत डाल दीजिएगा, नहीं तो भी ये ख़राब हो जाते हैं। बस थोड़ा सा पानी डाल के खुला छोड़िएगा इन्हें। आप देखेंगे अगले छः से सात घंटे बाद में ये जो अनाज है अच्छे से अंकुरित हो जाएगा। यहाँ पर हम आपको मूंग दिखा रहे हैं। चने ख़त्म हो चुके थे, वो पहले ही यूज़ किए जा चुके थे, पर वो भी बढ़िया से अंकुरित हो गए थे। जितना पानी है एक्स्ट्रा वो हमें स्टैंड कर देना है। अब मैं आपको एक कपड़ा खोल के दिखा रही हूँ। मैंने बहुत से लोगों को देखा है और जिन्हें मैं जानती हूँ वो लोग ना मार्केट से इस तरीके से अंकुरित अनाज लेकर आते हैं। ये अनाज महंगा भी मिलता है, हेल्दी तो होता ही है, पर ये मार्केट में काफ़ी ज़्यादा महंगा होता है। पर घर में आप फ्री में इस तरीके से अंकुरित कर सकते हैं छोटे से स्टेप अपनाकर। अगला यूजफुल हैक मेरा बिस्किट से जुड़ा हुआ है। कोई सा भी सीज़न हो, ये जो बिस्किट होती है ना, इसे अगर थोड़ा सा खोलें, थोड़ा सा ही खाने में यूज़ आता है, उसके बाद बच जाती है। कोशिश कीजिएगा इसके पैकेट में से आपने नहीं निकालना है, रबड़ बांध देना है। हर बार कंटेनर खाली नहीं होता है, बहुत बार तो कंटेनर बचते भी नहीं है क्योंकि सारे के सारे यूज़ में आ जाते हैं। तब इस तरीके से अच्छे से पैक करने के बाद एक टाइम के लिए आप फ्रिज में रख सकते हैं।
इससे ये कुरकुरे बने रहते हैं, ख़राब नहीं होते, ना ही इसमें मॉइस्चर आता है। बस इसका कवर मत हटाइएगा, जितना हो सके उतना आप कवर कर दीजिएगा। मैंने स्टिक को अपना के देखा है, बिस्किट में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है और ये वैसे ही क्रंची रहती है। अगला यूज़फुल हैक मेरा कॉइन से जुड़ा हुआ है। ये जो पाँच रुपये के कॉइन होते हैं ना, ये पीतल के होते हैं। अब ये जो कॉइन होते हैं, जितने लोगों के हाथ जाते हैं, उतने लोगों के हाथों में गंदगी भी होती है, सफ़ाई भी नहीं होती है, बहुत बारी फेरी वालों के पास रहते हैं तो इस तरीके से काले हो जाते हैं। अब देखिए इस तरीके के जब कॉइन होते हैं तो ये हमसे वापस रिटर्न नहीं लिए जाते हैं, जैसे तैसे फेरी वाले हमें पकड़ा देते हैं, जल्दीबाजी में हम भी नहीं चेक करते हैं। और ये ना इस तरीके से गंदे होते हैं कि मैंने जब इस कॉइन को देना चाहा तो मुझसे ये कॉइन लिया नहीं गया, कहा गया कि इतना ज़्यादा काला है कि पहचान में ही नहीं आ रहा है कि ये कॉइन भी है या एक नकली सिक्का है। तो मैंने कहा चलिए ठीक है, उन्होंने कहा आप किसी को भी दीजिएगा, ये नहीं लिया जाएगा। तो आपके पास भी इस तरह के कॉइन है जो कि पाँच रुपए के हैं और गंदे हो चुके हैं, तो इसके लिए ये ट्रिक है। मैंने एक खाली कंटेनर लिया है यहाँ पर, इस पर मैं थोड़ा सा हार्पिक डाल देती हूँ और इसमें जो ये काले वाले कॉइन है जो कि जो पीतल के हैं, सिर्फ पाँच रुपये वाले कॉइन के लिए बात कर रही हूँ मैं यहाँ। दस रुपये वाले कॉइन मत यूज़ कीजिएगा, उसमें थोड़ा सा स्टील भी यूज़ होता है तो वो ख़राब हो जाएगा। मैं सिर्फ पाँच रुपये वाले कॉइन के बारे में बता रही हूँ आपको। वो इसके अंदर आप डाल दीजिए, कुछ ही सेकंड्स लगेंगे, मुझे एक मिनट से भी कम का टाइम लगा। इसके अंदर डाल के बस छोड़ देना है और ये कॉइन है ना इस तरीके से चमक जाएगा। अब आप कहेंगे ये हो सकता है, तो देखिए मैं आपके सामने इसे करके दिखाऊंगी। कुछ सेकंड्स के लिए बस मैंने छोड़ दिया। नॉर्मल एक कपड़ा लीजिए आप और इसे वाइप कर दीजिए। आप देखेंगे ये बिल्कुल नए जैसा चमक जाएगा, जैसे कि मार्केट से होकर आते हैं। अगर इस तरह के कॉइन आपके पास भी काफ़ी सारे रखे हैं जो कि यूज़ में नहीं आ रहे हैं या दुकान वाले फेरी वाले नहीं लेते हैं, तो आप इस हार्पिक वाले ट्रिक को यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने उसे उठाया, आधे से ज़्यादा क्लीन हो चुका था, बस हल्का सा इस तरीके से इसे थोड़ा सा मलना ही था और ये अच्छे से बढ़िया से क्लीन हो चुका है। चलिए दिखाती हूँ आखिरी में आपको इसका अच्छा सा रिजल्ट। चाहे तो आप बाद में एक नॉर्मल पानी से इससे क्लीन कर लीजिएगा, ये अच्छे से क्लीन हो जाते हैं और अच्छे से बढ़िया साफ भी हो जाते हैं। अब आराम से आप देख पा रहे होंगे ये पाँच रुपये का ही कॉइन है जो कि अच्छे से बढ़िया क्लीन हो चुका है। अगर इस तरह के कॉइन्स हैं तो आप आराम से क्लीन कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ ये वाला हैक आपको पसंद आया होगा और इमरजेंसी में आपके ये काम आएगा। चलिए देख लेते हैं और आज के बहुत ही कमाल के टिप्स। गर्मी के मौसम में हम सबसे ज़्यादा पानी को स्टोर करके रखते हैं क्योंकि गर्मी में हमें इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। बहुत बार ऐसा होता है हम इसे कवर करना भूल जाते हैं, अगली बार देखते हैं तो इसमें छोटी छोटी सी ना इल्ली आ जाती है। वो इल्ली नहीं होती है, वो मच्छर होते हैं। मच्छर के छोटे छोटे बच्चे होते हैं जो इसके अंदर होते हैं। अब बार बार ये पनपते हैं, बार बार हम इतना पानी वेस्ट भी नहीं कर सकते। तो आप ले लीजिए कुकिंग ऑयल, कोई सा भी कुकिंग ऑयल जो भी आप खाने में यूज़ करते हैं उसका आपने यूज़ करना है। चार पाँच ड्रॉप इसके अंदर डाल दीजिए। आप देखेंगे पानी के ऊपर एक तेल की परत आ जाएगी। इससे जो मच्छर के बच्चे हैं या जो मच्छर इसके ऊपर बैठते हैं वो नहीं पनपेंगे क्योंकि उन्हें ऑक्सीजन नहीं मिलेगी। जब ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो वो अपने आप ही मर जाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ ये वाला हैक आप ज़रूर अपनाएंगे।
आप यहाँ पर कोई सा भी नहाने वाला साबुन ले सकते हैं। मैंने नंबर वन लिया है, बस बच्चे के नहाने वाला साबुन मत लीजिएगा क्योंकि वो बहुत ज़्यादा झाग बनाता है। इसे हमने कद्दूकस करना है। तो लगभग आधी कटोरी के आसपास मैंने यहाँ पर साबुन को कद्दूकस किया है।
इस तरीके से कद्दूकस करने के बाद हमने इसमें कुछ चीज़ें ऐड करेंगे तो इन क्वांटिटी को आप ध्यान से देखिएगा। ये ही मीठा सोडा या हम जिसे बेकिंग सोडा भी कहते हैं। यहाँ पर बेकिंग पाउडर नहीं लेना है, आपने बेकिंग सोडा लेना है। तो जितना भी आपने साबुन कद्दूकस किया है उसका एक चौथाई हिस्सा ही लेना है। आप चाहें तो यहाँ मेज़रमेंट कप का यूज़ कर सकते हैं। मैं अंदाजे से आपको बता रही हूँ, आपने एक चौथाई हिस्सा ही यहाँ पर मीठा सोडा लेना है। इन सबको हमें ऐड करना है। एक चीज़ हमें और ऐड यहाँ पर करनी है, वो है हमारा ये वाइट वाला टूथपेस्ट। जो भी है आप वो ले सकते हैं। मेरे पास ये वाइट वाला कोलगेट है, मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। तो जितना हमने मीठा सोडा लिया है उसके आधे हिस्से हमने यहाँ पर लेना है कोलगेट या कोई सा भी वाइट पेस्ट। अगर पाउडर वाला है तो बहुत अच्छी बात है। अब इन सबको हमें मिक्स करना है। आप चाहें तो चम्मच वगैरह से कर सकते हैं, पर चम्मच वगैरह से अच्छे से मिक्स नहीं होगा। हाथों का यूज़ कीजिएगा और अच्छे से हमने इसे मिक्स करते हुए छोटी छोटी यहाँ पर बॉल्स बना लेनी है। यहाँ पर दो ही बॉल्स बनी है, आप चाहें तो और भी ज़्यादा बॉल्स बना सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे ये क्या सॉल्यूशन है, किस जगह ये हमारे काम आएगा। तो देखिए हमने इसमें ऐड किया है साबुन, सोडा, कोलगेट। ये तीनों ही चीज़ हर तरह की सरफेस की गंदगी को साफ़ करने के लिए काम करती है। तीनों चीज़ों को हमने ऐड किया है तो ये हमारा एक बहुत अच्छा Cleaning एजेंट बन के रेडी हो चुका है। अब हमें चाहिए एल्यूमिनियम फॉइल पेपर। आप चाहें तो यहाँ प्लास्टिक का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास एल्यूमिनियम फॉइल पेपर है तो इसका यूज़ कीजिएगा। अब यहाँ पर हमें छोटे छोटे बॉल्स बना के रेडी कर लेना है। ये बॉल्स हमारे एक क्लीनर की तरह काम करेंगे। आपके घर में अगर वेस्टर्न टॉयलेट है तो आप उसके फ्लश टैंक में इसे डाल दीजिएगा। मेरे पास इंडियन टॉयलेट है तो मैं वहाँ पर आपको डाल के नहीं बता सकती, पर ये एक बहुत ही कमाल की टिप थी जो कि मुझे आपको बताना बहुत ज़रूरी लगा, क्योंकि इस तरह की समस्याओं का सामना अक्सर हम महिलाएँ करती हैं, क्योंकि डेली हम टॉयलेट को क्लीन करें इससे घिन भी आती है और हमें ये काम ना हमेशा नहाने से पहले ही करना होता है। तो देखिए डेली अगर आप टॉयलेट क्लीन नहीं करना चाहते हैं या चाहते हैं कि हफ्ते में दो या तीन बार ही हम क्लीन करें और जब भी हम यूज़ करें टॉयलेट का तो वो हमेशा फ्रेश बना रहे, बार बार हमें क्लीन करने की दिक्कत ना हो, तो आप ये बॉल्स बना लीजिएगा। जितनी बार टॉयलेट यूज़ होगा उतनी बार फ्लश भी होता है, तो जितनी बार फ्लश होगा उतनी बार ये सॉल्यूशन काम करेगा और आपका टॉयलेट हमेशा क्लीन रहेगा।
अगला यूज़फुल हैक भी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। यहाँ मैंने एक टूल लिया है, आप चाकू वगैरह या कील वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने इसको गर्म किया है और इसका यूज़ करेंगे हम किसान जेम के इस छोटे से कंटेनर पर। ये एक प्लास्टिक का कंटेनर आता है जो मात्र बीस रुपये में ही आता है। इसके अंदर किसान जेम होता है। ये जो टूल हमने गरम करा है, इसके ऊपर ना हमने छोटे छोटे छेद करने हैं। ये बहुत ही काम आने वाली ट्रिक है जिसका मैं यूज़ आपको करके बताने वाली हूँ। तो जैसे मैं होल कर रही हूँ, आप ऐसे भी कर सकते हैं या पास पास में भी छोटे छोटे छेद कर सकते हैं। अब इसका जो यूज़ मैं आपको बताऊँगी ना, इसे देखकर आप भी हैरान हो जाएँगे और आपकी बहुत सारी समस्याओं के हल होंगे। तो मैं यहाँ पर छोटे छोटे होल करके दिखा रही हूँ आपको, जिस तरीके से मैंने इनसाइड अंदर की तरफ आपको दिखाया है। पूरे ही पूरे इस किसान जेम के छोटे से कंटेनर के ऊपर हमने इन होल्स को करना है।
लेके चलते हैं हम किचन सिंक की तरफ़। किचन सिंक में मैंने इसे यूज़ किया है एक जाली की तरह। मेरे पास स्टील की जाली है, पर उसे जब मैंने क्लीन किया वो कहीं रखने में आ चुकी है, जो कि मुझे मिल नहीं रही है। या आपके पास किचन के सिंक में जाली नहीं है तब भी ये ट्रिक बहुत ज़्यादा काम आएगी। तो मैंने इसे इसमें सेट करके देखा ये अच्छे से फिट हो रही थी, तो मैंने इसके अंदर इसे लगा दिया है। बार बार मुझे इसका लॉक खोलना पड़ रहा था झाड़ू की मदद से। ये झाड़ू की जो सीख होती है ना, इसकी मदद से मैंने बार बार इसके लॉक को खोला है। पर ये जो कंटेनर है इसमें मैंने इस तरीके से छोटे छोटे छेद कर लिए हैं जो कि एक जाली की तरह काम कर रहे हैं। ये काफ़ी हार्ड प्लास्टिक होती है, जल्दी से ख़राब नहीं होती है, लगभग पंद्रह दिन के आसपास आराम से चल जाएगी। इसके बाद में आप चाहें तो इसे चेंज कर सकते हैं या क्लीन करके फिर से यूज़ कर लीजिएगा। इसमें काफ़ी सारे फूड पार्टिकल रुक जाते हैं जो कि किचन सिंक में लॉक नहीं लगने देते हैं।
इस लहसुन को छिलना कोई भी पसंद नहीं करता है, क्योंकि जब भी हम इसे छिलने जाते हैं ये हमारे नाखून में काफ़ी ज़्यादा दर्द देता है। तो देखिए, आज मैं आपको लहसुन छिलने का सबसे आसान ट्रिक बता रही हूँ। तो आप कोई सा भी स्टील का बर्तन ले लीजिए जिसमें आपको लहसुन रखना है। अगर आप चाहते हैं या किलो भर लहसुन छिलना तो भी यही ट्रिक काम करेगी। मुझे ज़्यादा नहीं छिलना है, लगभग सौ ग्राम के आसपास ही लहसुन छिलना है। तो मैंने इतनी लहसुन यहाँ पर कप में ले ली है, शायद ये थोड़ी कम भी हो सकती है, पर जितनी मुझे भी छिलना है उतना मैंने कप में ले लिया है। स्टील का बर्तन लीजिएगा कोई से अभी। फिर कुकर में आपने पानी डालना है, तो लगभग आधे लोटे इतना मैंने पानी डाला है। आपके पास स्टैंड है तो वो आप इस कुकर के अंदर रख सकते हो, नहीं भी है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप डायरेक्ट कप को भी इसके अंदर रख सकते हैं। यहाँ पर हमने पानी का ही यूज़ किया है, आपने भी पानी का ही यूज़ करना है। आपने इसके बाद एक सीटी इसमें लगाना है। जितनी भी गर्माहट है वो सारी की सारी लहसुन को जाएगी, जितना भी स्टीम बनेगा वो सारा का सारा लहसुन को लगने वाला है। इससे लहसुन का जो छिलका है वो नरम हो जाता है और छिलने में बहुत ज़्यादा आसानी होती है। जैसे ही हमने गैस बंद किया, इसमें विसल्स आना स्टार्ट हो गई थी, क्योंकि पानी हमने लगभग आधा गिलास इतना ही यूज़ किया है। एक मिनट से भी कम का टाइम लगता है। इसके बाद में नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाने दीजिएगा। मैंने थोड़ा सा हल्के से गर्म में ही इसे निकाल लिया था क्योंकि मुझे जल्दी में ये काम करना था। तो इसके बाद में मैंने सारे के लहसुन चॉपिंग बोर्ड पे डाल दिया और उसके बाद में मैं लहसुन छिल के आपको दिखा रही हूँ। यहाँ पे ना आपको चाकू चाहिए, ना ही कोई ढक्कन चाहिए, ना ही कुछ और चाहिए कि इसका छिलका छिलने में आपको किसी तरह की कोई दिक्कत हो। बस इस लहसुन के छिलके को पकड़िए और आप देखेंगे छिलके बहुत आसानी से निकल के बाहर आ जाते हैं। नॉर्मल तो हम क्या करते हैं, लहसुन को इस तरीके से पकड़ते हैं, इसके मुँह वाले हिस्से को दबाते हैं, फिर इसका छिलका बाहर आता है। पर जैसे ही आप इसे कुकर में रख के बाहर निकालते हैं तो इसका छिलका इतना ज़्यादा नरम हो जाता है कि आप हल्का सा प्रेस भी करेंगे ना तो इसका जितना भी मुलायम हिस्सा है, ये अंदर का लहसुन है, वो सारा का सारा बाहर आ जाता है। तो लहसुन छिलने का ये सबसे आसान ट्रिक है, इसे ज़रूर करके देखिएगा। अगर आपको भी लहसुन छिलना बिल्कुल पसंद नहीं है या आपको ऐसा लगता है कि लहसुन छिलते छिलते नाखून में बहुत ज़्यादा दर्द हो जाता है, उम्मीद करती हूँ छोटा सा है कि आपको ज़रूर पसंद आया होगा।
अगला यूज़फुल हैक मेरा प्याज से जुड़ा हुआ है। इस प्याज को काटते वक्त अक्सर हम एक गलती करते हैं, जो कि मैं आपको दिखा रही हूँ। अगर आप भी इस गलती को करते हैं तो बिल्कुल ना दोहराएँ। जो ट्रिक मैं आपको बता रही हूँ उसे फॉलो कीजिएगा तो आपको प्याज काटने में कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके जड़ वाले हिस्से को नहीं काटना है। हमारा सबसे पहले स्टेप यही होता है, जैसे ही हमको प्याज काटना है इसका हम छिलका उतारते हैं और सबसे पहले इसके जड़ वाले हिस्से को ही हम काट देते हैं। यही वो गलती होती है जिसकी वजह से प्याज ठीक से कटिंग होती ही नहीं है। तो आपने कभी भी प्याज को काटते वक्त इसके जड़ वाले हिस्से को नहीं काटना है, पीछे वाले हिस्से से आप काट दीजिए। इसके बाद में आराम से छिलका उतार लीजिए। इसके बाद में आप मेरे हाथों को ध्यान से देखिएगा, मैंने एक नाइफ़ लिया है और इसके साइड में से पतले पतले इस तरीके से स्लाइस निकालते जाना है। यहाँ पर ध्यान देना है, हमने जड़ वाले हिस्से को रखा है जिसकी वजह से ये पूरी तरह से कट के बाहर नहीं आते हैं, हल्का सा वहाँ टकराव की वजह से रुक जाता है। तो इसी तरीके से हमने इसको चोकर साइज़ में कट कर लेना है। इससे बारीक से बारीक चॉपिंग बहुत आसानी से हो जाती है। अगर आपने कभी दुकान वाले, फेरी वाले को देखा होगा तो वो प्याज को इसी तरीके से कटिंग करते हैं, उनके प्याज बिल्कुल नहीं बिखरते हैं। और मेरी चॉपिंग तो थोड़ी सी बड़ी मुझे दिख भी रही थी। जो लोग एक्सपर्ट होते हैं इस चीज़ में वो तो इससे भी बारीक चॉपिंग कर लेते हैं। अगर आप पहली टाइम पे भी कर रहे हो तो यकीन मानिए काफ़ी बारीक चॉपिंग आप पहली बार में ही कर लेंगे। बस इसके जड़ वाले हिस्से को आप मत काटिएगा। और देखिए फाइनल प्याज कट चुका है और जो जड़ वाला हिस्सा है वो मैं आपको दिखा रही हूँ, है ना। आसान सा ट्रिक, इसे ज़रूर अप्लाई करके देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा ये पसंद आने वाला है। चलिए अगेन मैं आपको फिर से दिखा देती हूँ। प्याज के जड़ वाला हिस्सा है, पीछे वाले हिस्से से हमने कुछ इस तरीके से इसको कटिंग करना है। ज़्यादा प्रेशर देखिए एकदम से जड़ में से मत काट दीजिएगा, नहीं तो कटिंग नहीं होगी। इससे सबसे अच्छी बात यह है कि इससे प्याज ना पूरा का पूरा बिखरता नहीं है और ना ही हाथों में किसी तरह के कोई कट लगते हैं। स्क्वायर शेप में आप काटेंगे तो बारीक से बारीक चॉपिंग हो जाएगी। ये देखिए दो तरफ से मैंने इसकी कटिंग करी, पकड़ना है, ये बिल्कुल भी खुलता नहीं है। और इसके बाद में देखिए बहुत बारीक चॉपिंग प्याज की हो गई है ना। कमाल का है, पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अच्छा लगता है तो शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि इस तरह की समस्याओं का अक्सर हम सामना करते हैं और स्पेशल जो बिगनर होते हैं उनको तो बहुत दिक्कत होती है, क्योंकि प्याज को जैसे ही काटने जाते हैं बहुत ज़्यादा आँसू भी आते हैं और ये बारीक चॉप होते नहीं हैं क्योंकि ये बिखर जाते हैं। जैसे जैसे हम कटिंग करने जाते हैं ये पूरी तरह बिखर जाते हैं क्योंकि इसमें काफ़ी सारी परत होती है। पर इस जड़ वाले हिस्से को आप नहीं काटेंगे और इस तरीके से चॉपिंग करेंगे तो बारीक चॉपिंग भी होगी, आँख में आँसू भी कम आएंगे और पहली बार में ही आप परफेक्ट प्याज की चॉपिंग कर पाएंगे। अगला इस वाला हैक मेरे घर में पड़ी हुई बेकार चूड़ियों से जुड़ा हुआ है। मेरे पास भी फिर से काफ़ी सारी चूड़ियाँ हैं जो कि बेकार है, जिसका मैं कोई यूज़ नहीं करती हूँ। कारण है कि जब हम चूड़ियों को कंटिन्यू यूज़ करते हैं तो इसके नग गिर जाते हैं। तो यहाँ पर भी मेरे पास कुछ इस तरह की चूड़ियाँ हैं। आपने लेनी है लेस, जिस भी कलर की आपके पास लेस है उसका आप यूज़ कर लीजिएगा। साड़ी वगैरह में से जो लेस निकलती है उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये लोकल मार्केट से मैंने ली थी, मात्र दस रुपये में मुझे पड़ी, काफ़ी बड़ी, मतलब लगभग पाँच मीटर के आसपास आ गई थी। तो मैंने इसी का ही यूज़ किया है। और इस तरीके से आपने इसको अच्छे से कवर करते हुए इस चूड़ी के ऊपर लपेट लेना है। चाहे तो आप यहाँ पे फेविकॉल, फेविक्विक का यूज़ कर सकते हैं। वैसे मुझे इस चीज़ को करने की आदत है तो ना मैं फेविकॉल यूज़ करती हूँ, ना ही मैं फेविक्विक यूज़ करती हूँ और इसको अच्छे से इस तरीके से कर लेती हूँ। ये एक ट्रिक है, अगर आप चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा, मैं नेक्स्ट वीडियो ज़रूर बना दूँगी इस चीज़ के ऊपर। अब मैंने यहाँ पर फेविकॉल आपको दिखाया, आप चाहे तो इसे स्टिक कर सकते हैं। अच्छे से इस तरीके से ये चिपक जाएगी, चूड़ियाँ अच्छे से कवर हो गई है, पता नहीं चलता है कि अंदर हमने चूड़ियों का यूज़ किया है, ऐसा लगता है जैसे रिंग का ही हमने यूज़ किया है। देखने में है ना खूबसूरत। तो चलिए एक चूड़ी का मैं यूज़ करके आपको दिखा रही हूँ। तो मेरे पास और छोटे छोटे लेस के टुकड़े हैं, इस तरीके से हमने एक छोटा लेस का टुकड़ा लेना है और इसे हैंग करने के लिए ना हम यहाँ पर एक नोट लगा देंगे ताकि हम किसी कील वगैरह पे ना आराम से इसको हैंग कर पाएँ, ताकि ये देखने में भी अच्छे लगे। यहाँ पे लेस का इसलिए यूज़ किया है ताकि ये काफ़ी अच्छी दिखे। तो इस तरह के किचन टॉवल आपके पास ज़रूर होंगे जिसका आप हाथ साफ़ करने के लिए यूज़ करते होंगे। इस टॉवल का एक तरफ से मैं छोटी-छोटी प्लेट बना रही हूँ, आपने भी इस तरीके से प्लेट बना लेनी है। इसके बाद में जो चूड़ी है या जो भी रिंग आपके पास है उसके अंदर कुछ इस तरीके से आपने डाल देना है। यहाँ पर और भी मेरे पास लेस के टुकड़े हैं, इसको मैं इसके ऊपर लगाऊंगी और आपको दिखा रही हूँ किस तरीके से हमने एक फीता बनाना है, जो कि हम ज़्यादातर बच्चों के बालों में या लड़कियों के बाल में बनाते हैं, जिसे फूल भी बोलते हैं, फीता भी बोलते हैं। इसे यहाँ पर टाई करके हमने लगा देना है ताकि देखने में काफ़ी खूबसूरत लगे। अगर आपके घर में गेस्ट वगैरह आ रहे हैं ना, तब तो ये ट्रिक आपकी बहुत ज़्यादा काम आएगी। मेरे यहाँ अगले तीन दिन बाद में काफ़ी सारे गेस्ट आने वाले हैं, तो जो भी किचन टॉवेल या जो बाथरूम में यूज़ होने वाले टॉवेल हैं उनको मैंने इस तरीके से चूड़ी पे या इस तरह की रिंग पर हैंग करके रखा है। के पास चौकोर रिंग है या फिर इस तरीके से चूड़ी है, सब पे ये ट्रिक काम करती है। बस अच्छे से इसको ना लेस से कवर कर लीजिएगा ताकि देखने में अच्छे लगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने मोटे टॉवेल को इस तरीके से इस पर हैंग किया है और इस चूड़ी के ऊपर मैंने पतले वाले टॉवेल को हैंग किया है। अब देखिए ये देखने में काफ़ी सुंदर लग रहे हैं ना, तो छोटा सा ही ट्रिक है, इसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। अगर मार्केट से आप इस तरह के टॉवेल लेकर आते भी हैं तो आपने देखा होगा नॉर्मल टॉवेल के बजाय उसके प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये छोटा सा हैक भी आपको पसंद आया होगा और इस तरीके से आप अपने घर को अच्छे से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। जब भी आपको किचन में हाथों को क्लीन करना हो और फिर वाइप करना हो तो इस तरीके से आप इन टॉवेल का यूज़ ले सकते हैं।
हमारे मसालादानी में ऐसे बहुत सारे मसाले होते हैं जो कि पीसे हुए होते हैं। कुछ मसाले होते हैं जो खड़े होते हैं, जैसे कि जीरा, राई, खड़ा मसाला, ये जो भी आप अपने खाने में यूज़ करते हैं। पैकेट वाले मसालों को खोला और हम इसके अंदर डायरेक्ट रिफिल कर सकते हैं, पर ये जो मसाले होते हैं खड़े होते हैं, अगर आप इसी तरीके से रिफिल करते हैं तो ये एक गलती हो सकती है। कोशिश कीजिएगा जो भी खड़ा मसाला आप लेकर आए हैं, जैसे राई है, जीरा है, सौंफ है, काली मिर्ची है, अजवाइन है, इसे आप स्टैंड करने के बाद में डालें। अगर आप डायरेक्ट इसी तरह से डालते हैं तो हो सकता है इसमें बारीक कंकड़ हो, धूल हो, मिट्टी हो।
आपके पास इस तरह का स्टेनर हो तो आप इसे ले लीजिए, अगर ये नहीं है तो आप आटे वाली छलनी को भी ले सकते हैं। जब आप स्टेन करेंगे तो आप देखेंगे बहुत बारीक रेत ना इन मसालों के अंदर होती है। ये जो खड़े मसाले होते हैं ना, ये डायरेक्ट खेतों में से ही आते हैं। इसे बहुत सारे लोग हाथ टच करते हैं, पैकेजिंग होती है तो हो सकता है इसमें रेत, धूल, मिट्टी या छोटे मोटे कंकर हो सकते हैं। जितना हो सके आप कोशिश कीजिएगा आपने इसे स्टेन करने के बाद ही मसालेदानी में डालना है। ये छोटा सा ट्रिक है, ज़रूर यूज़ करके देखिएगा। ऐसा हमारे साथ हो चुका है कि पता नहीं चलता है कौन से मसाले में दिक्कत है, पता चलता है फिर जीरे के अंदर बारीक बारीक पत्थर हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये वाला ट्रिक आप यूज़ करेंगे। देखिए मैंने इसे स्टेन किया है और काफ़ी सारा ना ये छोटा छोटा कचरा निकला है। इसमें बहुत बारीक सी ना एक रेत होती है जो कि नॉर्मल आंखों से हमें दिखाई तक भी नहीं देती है। तो आप इस स्टेनर का यूज़ कीजिए और इन्हें स्टैन करने के बाद ही स्टोर करें। अगला यूज़फुल हैक मेरा चाय पत्ती से जुड़ा हुआ है। चाय पत्ती का यूज़ ज़्यादातर हम चाय बनाने के लिए ही करते हैं। आज मैं इसका आपको अनोखा यूज़ करके दिखा रही हूँ। तो यहाँ हमें चाहिए थोड़ी सी चाय पत्ती, जितना हम एक बार चाय बनाने के लिए यूज़ करते हैं। अब इतनी सी चाय पत्ती को लेकर हम यूज़ करेंगे टिश्यू पेपर। आप नॉर्मल सा कोई पेपर भी ले सकते हो, पर टिश्यू पेपर ऐसा होता है जो कि आराम से हमारे घर में किचन में अवेलेबल होता है। इसके ऊपर हमने इसे डाल देना है। इसके बाद में एक चीज़ और हम यहाँ पर ऐड करेंगे। दोनों चीज़ों को अच्छे से हमने मिक्स करना है और इसकी ना एक छोटी सी पोटली बना के रेडी कर लेना है। दूसरा इंग्रेडिएंट जो है वो है चावल। ये भी हमारे किचन में बहुत आसानी से हमें मिल जाता है। जब आप इन दोनों को मिक्स करेंगे तो एक अच्छी सी फ्रेगनेंस बन के रेडी होगी। ये जो चावल होते हैं ना, ये हर तरह के मॉइस्चर को अपने में खींचने के लिए काम करते हैं। आप देखेंगे, आप जिस भी कंटेनर में डालेंगे, जहाँ पे भी आप इसे रखेंगे, ये थोड़े दिन बाद में ना खुद से फूल जाते हैं। ये बहुत ही कमाल का टिप है, इसे ज़रूर ट्राई आउट करके देखिएगा। फ़िलहाल में मैं इसे रबड़ से बांध रही हूँ और आपको यूज़ करके बताऊँगी कि इसे आप यूज़ कहाँ कर सकते हैं। तो गर्मी का मौसम आते ही फ्रिज का हम सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं। गर्मी के मौसम में ही लाइट बहुत ज़्यादा जाती है। होता ऐसा है कि अगर तीन चार घंटे भी लाइट चली गई तो फ्रिज में जो भी लेफ्ट ओवर फ़ूड रखा हुआ है वो ख़राब होना स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से फ्रिज में बैड स्मेल आने लग जाती है। इस बैड स्मेल को हम कैसे हटाएँ? क्योंकि अगर हम फ्रिज को बंद करने जाते भी हैं, फिर से स्टार्ट करेंगे तो वो और लाइट को कंज्यूम करता है, जिससे हमारा लाइट बिल बढ़ता है। तो हम फ्रिज को तो बंद करने से रहे, क्योंकि और भी बहुत सारा फ़ूड प्रोडक्ट हम इसमें रखे हुए होते हैं। तो आप इस पोटली को बना के रख दीजिएगा। ज़्यादा बैड स्मेल है तो तीन चार बना लीजिएगा। अगर इसको हैक मेरा सुई धागे से जुड़ा हुआ है। आज सुई धागे से जुड़ा हुआ एक छोटा सा ट्रिक मैं आपको बताऊँगी जो कि बहुत ज़्यादा काम आएगा। तो यहाँ पर कोई सा भी आप धागा ले सकते हैं और किसी भी साइज़ का सुई ले सकते हैं। कोई इसमें वो नहीं है कि आप किस तरह का लें, जैसा भी आपके पास अवेलेबल है आप सुई धागा ले लीजिएगा। थोड़ा सा लंबा धागा इस तरीके से निकाल लीजिएगा। इसके बाद में हमें लेना है प्याज। प्याज हर किचन में अवेलेबल होता है। प्याज की जो स्मेल होती है ना, बहुत ज़्यादा तीखी होती है। ये इतनी ज़्यादा तीखी होती है कि हम इसे काटते काटते ही कितनी बार रो पड़ते हैं, क्योंकि बहुत तेज़ी से ये हमारी आंखों में लगता है। तो सोचिए हम इतने बड़े इंसान हैं, उसके बावजूद ही हमारी आंखों में इतना तीखापन देता है। तो ये छोटे जीव के ऊपर क्या ही असर करता होगा। ये छोटे जीव को इसकी स्मेल बिल्कुल नहीं पसंद आती है और अगर वो इसके आसपास आते भी हैं ना तो भाग जाते हैं। तो जिस तरीके से मैंने प्याज को कट किया है, आपने इसी तरीके से इसे कट कर लेना है।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं प्याज के अंदर ना काफ़ी सारी परतें होती है तो आप इस तरीके से इसकी परतें खोल लीजिएगा। चाहे तो आप जो चीज़ मैं आपको बना के बता रही हूँ, तीन चार भी बना सकते हो, मुझे एक की ही ज़रूरत है, इसलिए मैं एक ही बना रही हूँ। अब होता ये है कि जैसे ही गर्मी मौसम आती है, हमारे घर में ना चिपकलियाँ बहुत भागती है। मेरे घर में ना चिपकली के छोटे छोटे बच्चे भाग रहे हैं, कहीं पे भी भागने लग जाते हैं, कभी पलंग के नीचे मिल जाते हैं तो कभी टाइल्स पे ही चल रहे हैं, कभी दीवार पे ही चल रहे हैं। साइज़ में वो इतने छोटे होते हैं कि हम देख के उन्हें डर जाते हैं कि ये एकदम छोटा सा जानवर क्या आया है, क्योंकि उनके जाने की स्पेशल कोई जगह नहीं होती, जिस तरफ उन्हें मन करता है उस तरफ पूरे घर में भागते हैं। तो गर्मी के मौसम में चिपकलियों को भगाने के लिए आप इस प्याज वाली ट्रिक का यूज़ कर सकते हैं। अब उस एरिया पे आप इसे रख दीजिए या हैंग कर दीजिए जहाँ पर चिपकली के बच्चे हैं या फिर बड़ी बड़ी चिपकलियाँ आपके घर में आती है। तो मेरे किचन में ना नीचे टाइल्स में मैंने दो तीन बार चिपकली के बच्चे देखे हैं, तो मैंने किचन में दो तीन जगह इन्हें रखा है। उम्मीद करती हूँ ये हैक आपको पसंद आया होगा। अगला यूज़फुल हैक मेरा सेलो टेप से जुड़ा हुआ है। बहुत बार ऐसा होता है कि हम सेलो टेप का एंड ढूंढते रह जाते हैं, हमें एंड मिलता ही नहीं है। जैसे तैसे एंड मिल जाए तो हम सेलो टेप का यूज़ कर लेते हैं, अगेन वापस सेलो टेप इससे चिपक जाती है और फिर हमें नहीं मिलता है। तो देखिए दोनों ही प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ तो फिलहाल में मुझे इसका एंड मिल चुका है, तो चलिए इसे खोल लेते हैं। अब यूज़ करते वक्त एक दिक्कत होती है कि जब भी हम सेलो टेप यूज़ करें हमें सीज़र की ज़रूरत ज़रूर होती है। विदाउट सीज़र तो हम सेलो टेप को कट ही नहीं कर सकते। अगर जैसे तैसे कट करने जाएंगे तो ये पूरा ना ख़राब हो जाता है, जहाँ से भी आप खींचना चाहोगे ना वहाँ से बुरी तरीके से ही ख़राब हो जाता है। तो देखिए आपने इसे खींचना नहीं है, ना ही अपने हाथों से तोड़ने की कोशिश कीजिएगा, नहीं तो सेलो टेप ख़राब होगा। आप ले लीजिए कॉइन, कॉइन हमारे पास हमेशा अवेलेबल रहते हैं, कोई से भी दो कॉइन ले लीजिए और जिस तरीके से मैं आपको इन्हें लगा के बता रही हूँ, एक तरफ ऊपर और एक तरफ जस्ट इसके अपोजिट, इस तरीके से आपने लगा लेना है। एक तरफ गम होता है तो आराम से ही चिपक जाएगा। दोनों को पास पास में कुछ इस तरीके से लगा लेना है। और जैसे ही हम किसी पैकेट वगैरह को टेयर करते हैं या फाड़ते हैं, बिल्कुल उसी ट्रिक से ना हमने इस सेलो टेप को कट करना है। बहुत आसानी से ये चटक जाती है, जैसे कोई बर्तन कांच का कैसे चटकता है, बिल्कुल उसी तरीके से ये टेप भी चटक के यानी कट जाती है आराम से। तो यहाँ पर सेलो टेप को कभी मत खींचिएगा, नहीं तो इससे सेलो टेप ख़राब हो जाती है। इसके बाद में कॉइन को हमेशा इसके पास इस तरीके से लगा के रखिएगा। आप देखेंगे सेलो टेप में आपको एंड हमेशा टाइम पे मिल जाएगा, ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कॉइन साथ में रखेंगे तो आपको सीजर की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। छोटा सा है कि ज़रूर यूज़ करके देखिएगा, जब आप इसे करेंगे तभी खुद मानेंगे कि हाँ ये सेलो टेप पे ट्रिक काम करती है और बहुत जल्दी से ना कट जाता है। सीज़र को हमें ढूंढना होता है, उठाना होता है, इतने में हमारे दस पंद्रह सेकंड बर्बाद हो जाते हैं, पर कॉइन में ऐसा नहीं होता है। अगला यूज़फुल हैक भी मेरा गर्मियों से ही जुड़ा हुआ है। जैसे ही गर्मियों का मौसम आता है हम बहुत सारी समस्याओं का सामना करते हैं। इन सारी समस्याओं का समाधान हम ना एक प्याज की मदद से कर सकते हैं। तो मैंने एक प्याज का एक चौथाई पार्ट ही लिया है, यानी कि हमें यहाँ पर दो चम्मच इतने छोटे छोटे प्याज के टुकड़े चाहिए।
अब इस प्याज के टुकड़ों को हमने डाल देना है पानी में या पानी वाले ग्लास के अंदर। तो मैंने एक ही ग्लास का यूज़ किया है और हमें एक दिन में सिर्फ एक ग्लास ही चाहिए। तो इसके अंदर हम नॉर्मल हमारा टैप वाटर जो हम पीने में यूज़ करते हैं वो डाल देना है और इस पानी को रात भर के लिए छोड़ दीजिए। अर्ली मॉर्निंग हमने इसे खाली पेट पीना है। अब आप सोच रहे होंगे प्याज का पानी पीने से हमारे शरीर को कौन सा फ़ायदा होने वाला है। तो देखिए, जैसे ही गर्मियों का मौसम आता है ना, सबसे पहले हमारा पाचन तंत्र खराब हो जाता है, तो उसको ये ठीक करेगा। हाथ पैरों में सूजन आना स्टार्ट हो जाती है, बालों का झड़ना, ये तो एक आम सी बात हो जाती है। जैसे ही सिर में से पसीना आना स्टार्ट होता है ना, वैसे ही पता नहीं क्यों अपने बाल भी झड़ने लग जाते हैं। तो आपने प्याज वाले तेल को ज़रूर यूज़ किया होगा, लेकिन अगर प्याज वाले पानी को पीते हैं तो बालों का झड़ना रुक जाएगा। डाइजेशन से रिलेटेड काफ़ी सारी प्रॉब्लम गर्मियों में होती है, तो ये उसे ठीक करेगा। सीने में जलन होना, ये एक आम सी प्रॉब्लम होती है गर्मियों के सीज़न में, क्योंकि जैसे ही हम कुछ तला भुना खाएंगे ना तो सीने में जलन होना भी स्टार्ट हो जाती है, उसे ये ख़त्म करेगा। अगर दिल से जुड़ी हुई कोई समस्या है आपको तो उसे भी ये ख़त्म करेगा। गर्मियों के मौसम में एक और आम चीज़ होती है, वो है एसिडिटी। एसिडिटी होते ही हम ज़्यादातर इनो ले लेते हैं, ये एक गलत आदत है, तो इनो मत लीजिएगा, आप ये वाला पानी पीजिए। अगला यूज़फुल हैक मेरा बैग से जुड़ा हुआ। तो देखिए, हम महिला ना इस तरह के बैग को अक्सर कैरी करते हैं कहीं भी बाहर जाने के लिए। अब ये बैग इतना सेफ सिक्योर होता है, उसके बाद भी ना बैग में से चोरी हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है और ऐसी कौन सी गलती है कि हमारे बैग में से चोरी हो जाती है, चलिए ये जानते हैं पहले। तो देखिए, हम लोग क्या करते हैं, जो भी सामान है, ज्वेलरी है, पर्स है, मोबाइल है, सब कुछ इसके अंदर डाल देते हैं और उसके बाद में हम इसका चेन लगा देते हैं। अब हम सोचते हैं, बेफिक्र हो जाते हैं कि चलिए हमने चेन लगा दिया है, पर्स हमारे हाथ में है, क्या ही चोरी हो गई, पर इसके बाद भी चोरी हो जाती है। तो आप ले लीजिए सेफ्टी पिन। ये सेफ्टी पिन हर महिला के पास होती है, कुछ हो ना हो सेफ्टी पिन ज़रूर होती है। तो आप ना इस सेफ्टी पिन को, ये जो चेन है ना, इसके अंदर आपने लगाना है। तो जैसे कोई सा भी चेन आप देखेंगे ना, उसके एंड में आपको एक छोटा सा सर्कल या छोटा सा छेद ज़रूर मिलता है, इसका यूज़ करना है। और ये जो हमारा बैग होता है ना, इसके साइड में ये जो लेस होती है, यहाँ पे भी कुछ एस साइज़ के हुक होते हैं, इसमें हमने लगा देना है। आप चाहें तो इनसाइड अंदर की तरफ से भी सेफ्टी पिन लगा सकते हैं, मैं बाहर से ही लगा के आपको दिखा रही हूँ। कोशिश कीजिएगा छोटी वाली लीजिएगा। तो देखिए, जब भी कोई चोर वगैरह है या जो भी चोरी करना कोशिश करते हैं, वो है ना सबसे पहले चेन को ही खींचते हैं। अगर आप इस तरीके से चेन में सेफ्टी पिन लगाते हैं, वो चेन की तरफ तो ध्यान देंगे पर सेफ्टी पिन की तरफ ध्यान नहीं देते हैं। तो आप ना ये सेफ्टी पिन का यूज़ कीजिएगा और इस तरीके से लगा लीजिए चेन पे। अब आप देखेंगे कोई खींचेगा या जल्दीबाजी में चोरी करने की कोशिश करता है तब भी ये सेफ्टी पिन रुकावट करेगी। देखने के लिए धन्यवाद।